Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार मित्रों, स्वागत करता हूं सबका इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है study with PN Lodha. Reet exam हेतु हिंदी शिक्षण का टेस्ट नंबर 21 आज आपके लिए लेकर आया हूं, जिसमें पूरे के पूरे 30 क्वेश्चन मिलेंगे प्रत्येक टॉपिक से। बिल्कुल पूरे के पूरे 30 क्वेश्चन प्रत्येक टॉपिक से आपको यहाँ पर मिलेंगे साथियों। नवीनतम सिलेबस के अनुसार ये क्वेश्चन बनाए गए हैं, तो यहाँ पर आप 25 सही कर दो साथियों। कितने? 25 सही कर दो, मतलब आप हिंदी में मेन एग्जाम में भी 25 प्लस बड़े आराम से कर दोगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन, इनमें से कौन सा अउपसर्ग का उदाहरण नहीं है? असामाजिक, अवस्था, अशिक्षित, अधर्म। तो मित्रों कौन सा अउपसर्ग का उदाहरण नहीं है बताइए। देखिए यहां पर अ प्लस सामाजिक, अ प्लस सामाजिक तो अ उपसर्ग लगा हुआ है। अ प्लस धर्म, अ उपसर्ग लगा हुआ है। अ प्लस शिक्षित, अशिक्षित, अ उपसर्ग लगा हुआ है। अर्थात पहले तीसरे चौथे में तो अ उपसर्ग लगा है, लेकिन दूसरा अवस्था, अ प्लस वस्था थोड़ी होता है साथियों, अ प्लस वस्था नहीं होता है, मतलब इसमें अ उपसर्ग नहीं लगा है। प्रश्न नंबर एक में दूसरा विकल्प सही है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न। तो मित्रों प्रश्न नंबर दो है, प्रशांत पढ़ने में बहुत होशियार है, वाक्य में उद्देश्य है। प्रशांत पढ़ने में बहुत होशियार। तो साथियों देखिए, उद्देश्य का मतलब होता है कर्ता। क्या होता है? कर्ता। कर्ता यहाँ पर कौन है? प्रशांत। मतलब उद्देश्य क्या है? प्रशांत। विकल्प नंबर एक सही है साथियों प्रश्न नंबर दो में। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर तीन पर। सही विराम चिन्ह का प्रयोग हुआ है। सही विराम चिन्ह का प्रयोग हुआ है क्या? सॉरी, नहीं हुआ है, ये लिखा था मैंने। नहीं शब्द बीच में से गायब हो गया तो फिर वो क्वेश्चन ही पूरा बदल गया। देखिए, क्या कोई तारे गिन सकता है? जब मेरा मित्र आया तब मैं सो रहा था। आहा, कितना सुंदर दृश्य है, कोई बाहर जाकर खाना लेकर आओ। तो साथियों देखिए, यहाँ पहले विकल्प में भी बिल्कुल सही है कि ये प्रश्नवाचक चिन्ह लगा होना चाहिए कि क्या कोई तारे गिन सकता है, प्रश्न पूछा है तो बिल्कुल ये तो सही है। जब मेरा मित्र आया तब मैं सो रहा था, आया तो यह तब से जुड़ा हुआ है तो ये तब में विराम चिन्ह लग रहा है, ये भी सही है। आहा, कितना सुंदर दृश्य है। तो साथियों आहा, यहाँ पर यह है विस्मयादि बोधक चिन्ह, ये भी बिल्कुल शुद्ध है, लेकिन कोई बाहर जाकर खाना लेकर आओ तो साथियों ये फिर विस्मयादि बोध, ये जो प्रश्नवाचक चिन्ह है ये गलत है। मतलब तीन में तो विराम चिन्ह का प्रयोग सही हुआ है, लेकिन चौथे में नहीं हुआ है, तो फिर इस प्रकार यहाँ चौथा विकल्प सही रहेगा प्रश्न संख्या तीन में। चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर चार पे आते हैं मित्रों। चौथा क्वेश्चन क्या है आपका, देखते हैं प्रश्न नंबर चार को। मित्रों प्रश्न नंबर चार है, आध्यात्मिक शब्द का संधि विच्छेद मतलब विश्लेषण होगा। अध्याय प्लस इक, अधि प्लस आत्मिक, अधि प्लस आत्म प्लस इक, आ प्लस ध्याय प्लस इक। तो राइट आंसर बताइएगा प्रश्न नंबर चार में। देखिए आध्यात्मिक का संधि विच्छेद व विश्लेषण करें तो इसका विश्लेषण होगा अधि प्लस आत्म प्लस इक, अधि प्लस आत्म अध्यात्म, अध्यात्म प्लस इक आध्यात्मिक। तो साथियों तीसरा विकल्प सही है प्रश्न नंबर चार में। क्योंकि यहाँ पर जो दूसरा विकल्प है वो भी सही हो सकता है, लेकिन पूर्ण विश्लेषण तीसरे में हो रहा है, इसलिए तीसरा ही विकल्प आपका यहाँ सही रहेगा प्रश्न नंबर चार में। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर पांच पर। निम्न में से कौन सा शब्द शुद्ध है? बुढ़ापा, ब्रह्मांड, अंधकार और मनोकामना। शुद्ध शब्द का चयन कीजिए साथियों प्रश्न नंबर पांच में। देखिएगा बुढ़ापा में छोटे उ की मात्रा लगती है साथियों, तो फिर ये गलत हो गया। अंधकार में यहाँ बिंदी लगती है, चंद्र बिंदु नहीं लगता है, अनुस्वार लगता है, तो फिर ये भी गलत हो गया। मनोकामना नहीं बल्कि मन है कामना होता है, क्या होता है? मन है कामना, तो फिर ये भी गलत हो गया। लेकिन ब्रह्मांड ये बिल्कुल शुद्ध शब्द है साथियों, और यही आपसे पूछा था, तो प्रश्न पांच में दूसरा विकल्प सही है। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर छह पर। अपने अधीन रहने की भावना वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा। अधीनता, पराधीनता, स्वलीनता, स्वाधीनता। बताइए सोच समझ करके, अपने अधीन रहने की भावना को क्या कहेंगे साथियों? खुद के अधीन, स्वयं के अधीन, स्व प्लस अधीन, खुद के अधीन, स्व प्लस अधीनता, स्वाधीनता। चौथा विकल्प सही है साथियों। पराधीनता तो मतलब दूसरों के अधीन रहने की भावना होती है, और स्वलीनता तो एक विकार है ये तो साइकोलॉजी में। तो साथियों इसलिए चौथा विकल्प सही रहेगा प्रश्न नंबर छह में। चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर सात पे आते हैं। निम्न में से तत्सम शब्द नहीं है। अब कहोगे कि सर तत्सम तद्भव देशज विदेशी तो हट गए, लेकिन मैं आपको बता दूं लेवल टू में जो लैंग्वेज सेकंड हिंदी है उसमें तो है, तो इसलिए मैंने एक प्रश्न उसका भी डाला है। तो संकीर्ण, नींद, उदयाचल और दुख, कौन सा शब्द तत्सम नहीं है मित्रों? देखिए संकीर्ण, बिल्कुल तत्सम है, उदयाचल तत्सम है, दुख तत्सम है, लेकिन नींद क्या है? तद्भव, इसका तत्सम होता है निद्रा। क्या होता है? निद्रा। इसलिए दूसरा विकल्प आपका यहाँ सही है क्योंकि ये तत्सम नहीं है साथियों। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर आठ पर। निम्न में से जो एक दूसरे के विलोम शब्द नहीं है उसे चुनिए। सुबोध का दुर्बोध, संयोग का कुयोग, योगी का भोगी, स्मरण का विस्मरण। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर हर कोई सही नहीं दे पाएगा। देखो, योगी का भोगी होता है, स्मरण का विस्मरण होता है, सुबोध का दुर्बोध होता है, लेकिन संयोग का कुयोग नहीं होगा साथियों। कुयोग तो सुयोग का होगा, किसका होगा? सुयोग का। तो साथियों, तो मित्रों प्रश्न नंबर आठ में आपका दूसरा विकल्प बिल्कुल सही रहेगा। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर नौ पर। प्रत्येक योग से बना शब्द नहीं है। गहराई, अपमान, विनम्रता और वासुदेव, कौन सा शब्द प्रत्यय के योग से नहीं बना है? मित्रों गहरा, गहरा में ई प्रत्यय लगा हुआ है, विनम्र प्लस ता, ता प्रत्यय लगा हुआ है, वसुदेव प्लस ए शब्द क्या बनेगा? वासुदेव, ए प्रत्यय लगा हुआ है, लेकिन अप प्लस मान, तो मान में अप उपसर्ग बना है न कि प्रत्यय, इसलिए दूसरा विकल्प आपका सही है प्रश्न नंबर नौ में। चलिए नेक्स्ट आते हैं प्रश्न नंबर दस पर। दसवां क्वेश्चन देखेंगे। स्वर संधि का उदाहरण नहीं है। दावानल, अरावली, दीपावली, विधायक। तो दावानल का होगा दाव प्लस अनल, ये बिल्कुल दीर्घ संधि या स्वर संधि का उदाहरण नहीं है, ये लिख दिया क्या? फिर यहाँ पर क्वेश्चन मैंने यूं लिखा था साथियों, दीर्घ संधि का उदाहरण नहीं है, दीर्घ स्वर संधि लिखी थी, लेकिन ये दीर्घ शब्द यहाँ पे मिसटाइप हो गया मित्रों, एक शब्द ने पूरे क्वेश्चन को बिगाड़ दिया। तो फिर यहाँ पर स्वर संधि के तो चारों ही उदाहरण हैं, जिसे दाव प्लस अनल दावानल दीर्घ स्वर संधि होगी, अर प्लस अवली अरावली दीर्घ स्वर संधि होगी, दीप प्लस अवली दीपावली दीर्घ स्वर संधि होगी, लेकिन विधेय प्लस अक विधायक, यहाँ पर ये अयादि स्वर संधि होगी। फिर क्या रहेगी ये? अयादि स्वर संधि। तो क्वेश्चन तो क्या था कि भाई दीर्घ स्वर संधि का उदाहरण नहीं है, तो फिर यह चौथा हो जाता, लेकिन अब तो इस क्वेश्चन में क्या करना पड़ेगा, बोनस देना पड़ेगा साथियों। चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर ग्यारह, शरणागत में कौन सा समास है? संबंध तत्पुरुष, कर्म तत्पुरुष, करण तत्पुरुष, संप्रदान तत्पुरुष। शरण में आगत या शरण को आगत, बताइए अब। शरण में आगत होता है। भाई तत्पुरुष तो है, संबंध या कर्म, शरण में आगत होता है या शरण को आगत होता है। मित्रों शरण को आगत होता है, शरण में आगत नहीं होता है, इसलिए संबंध तत्पुरुष न होकर के कर्म तत्पुरुष समास का ये उदाहरण है। प्रश्न नंबर ग्यारह, दूसरा विकल्प सही है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर बारह, किस वाक्य में क्रिया सामान्य भूतकाल में है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सामान्य भूतकाल में क्रिया किसमें है? उसने पुस्तक पढ़ी, उसने पुस्तक पढ़ी है, उसने पुस्तक पढ़ी थी और उसने पुस्तक पढ़ी होगी। बताओ भाई कौन सा सामान्य भूतकाल में है? मित्रों राइट आंसर देखो, उसने पुस्तक पढ़ी है, जहां है शब्द आ जाता है और क्रिया भूतकाल में है तो वो आसन्न भूतकाल हो जाता है। उसने पुस्तक पढ़ी होगी, संदेह है आपको, कंफर्म नहीं है ये चीज, तो ये भी गलत है। उसने पुस्तक पढ़ी थी, भूतकाल में है, अगर थी आ गया, भूतकाल में है और थी आ गया तो वो फिर पूर्ण भूतकाल होता है। और उसने पुस्तक पढ़ी, ये पता नहीं चले कि पढ़ी थी, पढ़ी होगी, पढ़ रही है, फिर ये वर्तमान में आ गया। पढ़ी है तो फिर वो अगर ऐसा नहीं है, है थी, था, थी, होगा, होगी, तो फिर वहां पर प्रथम विकल्प सही रहेगा। मतलब ये सामान्य भूतकाल का उदाहरण है साथियों। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर तेरह पर। आशा है आपको समझ में आ रहा होगा। तेरहवां क्वेश्चन, यदि वह परिश्रम करता तो प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण होता, उदाहरण है। विधानार्थक वाक्य का, प्रश्नार्थक वाक्य का, संदेहार्थक वाक्य का और संकेतार्थक वाक्य का। तो विधानार्थक का तो मतलब होता है सरल वाक्य। क्या होता है विधानार्थक का मतलब? सरल वाक्य होता है साथियों। तो फिर ये यदि वह परिश्रम करता तो प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण होता, मतलब ये मिश्र वाक्य का उदाहरण है और अर्थ के आधार पर इसको कहते हैं संकेतार्थक वाक्य। क्या कहते हैं? संकेतार्थक। जो विधानार्थक है उसको तो सरल या साधारण कहते हैं साथियों। ठीक है, आ रहा है ना समझ में? चौथा विकल्प सही है आपका प्रश्न नंबर तेरह में। चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर चौदह की ओर बढ़ते हैं साथियों। चौदहवा क्वेश्चन, संयुक्त वाक्य का चयन कीजिए। मेरे पास एक पुस्तक है जो नहीं है। माँ के काम होने पर भी बच्चा खेल रहा था। वह गरीब है पर ईमानदार है और झूठे आदमी से सभी घृणा करते हैं। तो कौन सा संयुक्त वाक्य है?
मित्रों, मेरे पास एक पुस्तक है जो नहीं है, तो ये जो शब्द इस वाक्य को मिश्र बना देता है। झूठे आदमी से सभी घृणा करते हैं, सरल वाक्य का उदाहरण है साथियों ये। माँ के काम होने पर भी बच्चा खेल रहा था, तो साथियों वह गरीब है पर ईमानदार है। ये यहाँ पर तीसरा विकल्प है संयुक्त वाक्य, क्योंकि देखिए ये तो मिश्र हो गया, ये यहाँ पर हो गया साथियों सरल, माँ के काम होने पर भी बच्चा खेल रहा था। तो साथियों ये दो अलग-अलग वाक्य है, मुझे तो ये भी संयुक्त ही लग रहा है क्योंकि ये दो अलग-अलग वाक्य है, तो ऐसी जगह पर संयुक्त होते हैं। तो मित्रों वैसे तो लग तो दूसरा भी रहा है कि संयुक्त वाक्य है, लेकिन इसका राइट आंसर वैसे है तीसरा विकल्प कि वह गरीब है पर ईमानदार है। ये दोनों बिल्कुल अलग-अलग साफ-साफ दिख रहे हैं कि अलग-अलग है, तो फिर हम तीसरे विकल्प पे जाएंगे बजाय दूसरे के। तो मित्रों तीसरा विकल्प सही है। वैसे आप इस क्वेश्चन पर हमें कमेंट कर सकते हो। चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर पंद्रह पे आते हैं। पंद्रहवा क्वेश्चन, तारे गिनना मुहावरे का अर्थ है। तारे गिनना, तारे गिनते हो, कहते हैं ना कई बार तारे गिनना, तो इस मुहावरे का अर्थ क्या होगा? विकल्प को देखिएगा। कठिन परिश्रम करना, चिंता में जाग कर रात काटना, रात में समय मिलना और गुप्त बात का भेद खोलना। तो साथियों तारे गिनना मुहावरे का अर्थ बताइए, कौन सा विकल्प सही है प्रश्न नंबर पंद्रह में? बताइएगा राइट आंसर साथियों। प्रश्न पंद्रह में सोचिए मत, आंसर बताओ। तो साथियों देखिए गुप्त बात का भेद खोलना, ये तो तारे गिनना नहीं हुआ। रात में समय मिलना, तो क्या समय मिलने पर हम तारे गिनते हैं, मोबाइल भी चलाते हैं, पढ़ते भी है, कई सारी चीजें हैं। तो साथियों ये भी गलत है। चिंता में जाग कर रात काटना, तारे गिनना मतलब रात कटते नहीं कट रही है। विकल्प नंबर दो सही है साथियों। प्रश्न नंबर पंद्रह में ऐसी परिस्थितियां ज्यादातर किशोरावस्था के बाद उत्पन्न होती है और किशोरावस्था के अंतर्गत भी, तो दूसरा विकल्प सही रहेगा आपका प्रश्न नंबर पंद्रह में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर सोलह, मूड सही होना चाहिए आपका, बिल्कुल अच्छी तरह से क्वेश्चन को करिएगा। पूर्ण वाक्य और पूर्ण अर्थ प्रकट करने वाले वाक्यों को कहते हैं मुहावरे, लोकोक्तियां, सूक्ति और गंभीर कथन। तो जो पूर्ण वाक्य और पूर्ण अर्थ प्रकट करे उनको कहा जाता है क्या? क्या कहा जाता है? उनको लोकोक्तियां कहा जाता है साथियों। विकल्प नंबर दो सही है आपका प्रश्न नंबर सोलह में। चलिए आते हैं प्रश्न नंबर सत्रह पर। शिक्षण विधियों का क्वेश्चन आ गया ये। भाषा के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? भारत की भाषिक विविधता एक जटिल चुनौती है।
बहुभाषिता बच्चे की अस्मिता शिक्षा का निर्माण करती है, भाषा आपस में संपर्क संवाद करती है और भाषागत विविधता एक समस्या है। तो देखते ही लग गया ना, विविधता में एकता का सूत्र होता है, समस्या नहीं है ये, इसलिए चौथा विकल्प सही है साथियों प्रश्न नंबर सत्रह में। चलिए आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर अट्ठारह पर। अट्ठारहवां क्वेश्चन, द्विभाषी पद्धति का क्षेत्र नहीं है। द्विभाषी पद्धति मतलब दो भाषाएं, प्राथमिक कक्षाएं, सम्मेलन में गोष्ठियां, विदेशी भाषा का शिक्षण और अनुवाद शिक्षण। तो मित्रों अनुवाद तो बिल्कुल द्विभाषी होता है, विदेशी भाषा में शिक्षण भी द्विभाषी है, सम्मेलन गोष्ठियों में भी किया जा सकता है, लेकिन प्राथमिक कक्षाएं द्विभाषी का क्षेत्र नहीं हो सकती है, क्योंकि छोटे बच्चे दो दो भाषा सिखाओगे क्या उनको, है? दो दो भाषा छोटे बच्चों को सिखाओगे? नहीं सिखा पाओगे साथियों। विकल्प नंबर एक सही है आपका प्रश्न नंबर अट्ठारह में। चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर उन्नीस पर आएंगे। बहुभाषिक कक्षा में मातृभाषा प्रयोग को स्वीकार किया जाना चाहिए, अधिक महत्व नहीं दिया जाना चाहिए, अनदेखा कर दिया जाना चाहिए और अस्वीकार किया जाना चाहिए। तो राइट आंसर बताइए उन्नीसवें क्वेश्चन में मित्रों। देखिए जो बहुभाषिक कक्षा है वहां पर जो मदर टंग मातृभाषा है उसके प्रयोग को स्वीकार किया जाना चाहिए साथियों। क्या किया जाना चाहिए? स्वीकार। विकल्प नंबर एक सही है आपका प्रश्न नंबर उन्नीस में। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर बीस पर। निम्न में से भाषा शिक्षण का सूत्र है। भाषा शिक्षण का जो सूत्र है उसका चयन कीजिए साथियों। विकल्प नंबर एक है तार्किक से मनोवैज्ञानिक की ओर, विश्लेषण से संश्लेषण की ओर, मूर्त से अमूर्त की ओर, कठिन से सरल की ओर। तो भाषा शिक्षण का सूत्र कठिन से सरल की ओर तो होगा नहीं, विश्लेषण पहले थोड़ी किया जाएगा, विश्लेषण से संश्लेषण की ओर भी नहीं होगा, बल्कि यह होगा मूर्त से अमूर्त की ओर, कि मूर्त ज्ञान बच्चों को पहले दिया जाए और फिर अमूर्तता की तरफ बढ़ा जाए साथियों। तो विकल्प नंबर तीन सही रहेगा आपका प्रश्न नंबर बीस में। अब आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर इक्कीस पर। इक्कीसवें क्वेश्चन को ध्यान से सुनिएगा आप अच्छी तरह से, यहीं पर मन लगाकर। इक्कीसवां क्वेश्चन, बच्चों के लेखन कौशल का मूल्यांकन करने के लिए कौन सी विधि बेहतर हो सकती है? लेखन कौशल का मूल्यांकन करना है आपको, कौन सी विधि बेहतर रहेगी? अपने अनुभवों को लिखना, श्रुत लेख, पाठाधारित प्रश्नों के उत्तर लिखना और सुंदर लेख का अभ्यास। तो भाई साहब लेखन कौशल का मूल्यांकन करना है तो ऐसी स्थिति में बच्चे अगर खुद के अनुभव लिखेंगे, खुद के अनुभव, तो वो सबसे बेस्ट रहता है, क्योंकि खुद के अनुभव में वो बात होती है, नए नए विचार वो बताते हैं लिखित क्षमता के माध्यम से, लिखित अभिव्यक्ति के माध्यम से, तो ये सबसे बेस्ट माना जाता है। ये तो बाकी चीज़ें रट्टा आधारित होती है। विकल्प नंबर एक सही है ट्वेंटी वन में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर ट्वेंटी टू, बाईसवां क्वेश्चन मित्रों, बाईसवां क्वेश्चन है, पढ़ना के बारे में कौन सा कथन उचित नहीं है? पढ़ना, पठन, सक्षम पाठक प्रत्येक शब्द पर ध्यान देते हैं। अक्षर की विशेष आकृति और उसकी एक खास ध्वनि होती है। पढ़ना उद्देश्य एवं चुनौतीपूर्ण हो, उद्देश्यपूर्ण एवं चुनौतीपूर्ण हो और पठन सामग्री का बच्चों की समझ और पूर्व अनुभव से संबंध होना चाहिए। तो साथियों, पठन के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है, उचित नहीं है? तो मित्रों राइट आंसर बताइए प्रश्न नंबर 22 में। क्यों देखिए प्रश्न नंबर 22 में राइट आंसर कौन सा रहेगा। देखो चौथा विकल्प तो बिल्कुल उचित है कि पठन सामग्री का बच्चों की समझ और पूर्व अनुभवों से संबंध होना चाहिए, तो फिर ये तो आपका आंसर नहीं रहेगा। देखो अक्षर की विशेष आकृति भी होती है और उसकी एक खास ध्वनि भी होती है, सभी जानते हैं, तो ये भी बिल्कुल उचित है, तो ये भी आपका आंसर नहीं रहेगा। अब पहला या तीसरा, तीसरे को देखें तो पढ़ना उद्देश्यपूर्ण एवं चुनौतीपूर्ण हो, तो साथियों बिल्कुल पठन जो है वो उद्देश्यपूर्ण ही होना चाहिए। चुनौतीपूर्ण शब्द यहाँ इसके साथ लगा हुआ है, इसलिए ये भी आपका आंसर नहीं रहेगा। तो पहला विकल्प सही है कि सक्षम पाठक प्रत्येक शब्द पर ध्यान देते हैं, ये कथन उचित नहीं है। विकल्पों को देखते हुए बाईसवें में प्रथम विकल्प ही सही माना जाएगा, तीसरा यह उद्देश्यपूर्ण शब्द की वजह से राइट नहीं होगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर तेईस पे आते हैं। श्रुत लेखन में, श्रुत लेखन में रेप संबंधी अभ्यास नहीं है। रेप संबंधी कर्म, कबूतर, धर्म और प्रकाश। तो साथियों रेप का मतलब आधा रे जहां पर नहीं आ रहा है, तो कर्म में, धर्म में, प्रकाश में तो आ रहा है, कबूतर में नहीं आ रहा है, मतलब ये रेप संबंधी अभ्यास नहीं है मित्रों। विकल्प नंबर दो सही है ट्वेंटी थ्री में। चलिए अब देखेंगे प्रश्न नंबर ट्वेंटी फोर को। चौबीसवां क्वेश्चन, प्राथमिक स्तर पर बच्चों की मौखिक अभिव्यक्ति का विकास करने की दृष्टि से सार्वजनिक महत्वपूर्ण गतिविधि है। मौखिक अभिव्यक्ति का विकास करने की दृष्टि से देखना है। कहानी को जो का त्यों दोहराना, कि जैसी कहानी है उसी को वैसा ही दोहरा दिया। कहानी सुनकर चित्र बनाना, कहानी सुनकर शब्दशः लिखना और कहानी सुनकर उसे अपनी भाषा में कहना। तो जो का त्यों दोहराना तो मौखिक अभिव्यक्ति का विकास नहीं हुआ। फिर ये तो चित्र बना रहे हो तो चित्र बोल कर के थोड़ी बनाया जाता है साथियों, तो फिर ये तो चित्रित अभिव्यक्ति का विकास हो गया, मौखिक का कहाँ हुआ साथियों, इसलिए ये भी गलत है। कहानी सुनकर शब्द से लिखना, मतलब आप उनको लिखोगे तो फिर वो तो लिखित अभिव्यक्ति का विकास हो गया, इसलिए कहानी सुनकर उसे अपनी भाषा में कहना, विकल्प नंबर चार सबसे बेस्ट आंसर है साथियों प्रश्न नंबर ट्वेंटी फोर में। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे प्रश्न नंबर ट्वेंटी फाइव पर। पच्चीसवां क्वेश्चन आपके आता है साथियों, देखते हैं प्रश्न नंबर पच्चीस को।
बालक में सबसे पहले निम्न में से किस बिंब का निर्माण होता है? श्रुति बिंब, विचार बिंब, भाव बिंब और दृश्य बिंब। तो सबसे पहले कौन सा बिंब बनता है साथियों? सबसे पहले बिंब बनता है बालक में दृश्य बिंब। कौन से बिंब का निर्माण होता है? दृश्य। कौन से बिंब का निर्माण बालक के मस्तिष्क में होता है? तो सबसे पहले दृश्य बिंब का निर्माण होता है मित्रों। कौन से बिंब का? दृश्य बिंब का। विकल्प नंबर चार सही है आपका प्रश्न नंबर ट्वेंटी फाइव में। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर ट्वेंटी सिक्स पर। बालक के व्यक्तित्व विकास का महत्वपूर्ण पक्ष निम्न में से क्या नहीं है? मानसिक विकास, संवेगात्मक विकास, नैतिक विकास, विद्यालयीय विकास। तो बालक का जो व्यक्तित्व विकास का महत्वपूर्ण पक्ष है, मानसिक विकास भी महत्वपूर्ण पक्ष होता है, संवेगात्मक विकास भी महत्वपूर्ण पक्ष होता है, नैतिक विकास भी महत्वपूर्ण होता है, लेकिन विद्यालयी विकास महत्वपूर्ण पक्ष के अंतर्गत नहीं रहेगा व्यक्तित्व विकास हेतु। विकल्प नंबर चार सही है साथियों ट्वेंटी सिक्स में। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर ट्वेंटी सेवन पर। बच्चा सरल एवं छोटे वाक्य किस अवस्था तक सीखना प्रारंभ करता है? दो वर्ष, तीन वर्ष, चार वर्ष, आठ वर्ष। तो आठ वर्ष में तो बहुत अच्छी तरह से सीख जाता है साथियों वो, लेकिन दो, तीन, चार कौन से जो वर्ष है जिसमें बालक छोटे और सरल वाक्य सीखना आरंभ कर देता है? तो मित्रों इसका जो बुक के अकॉर्डिंग बता रहा हूं, चार वर्ष में बालक छोटे वाक्य और सरल वाक्य सीखना आरंभ कर देता है। तीसरा विकल्प सही माना गया है साथियों ट्वेंटी सेवन में। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर ट्वेंटी एट पर। पद्य शिक्षण में व्याकरण संबंधी प्रश्नों के द्वारा शिक्षण करना इस विधि का कार्य है। बोध प्रश्न, दंडान्वय विधि, खंडान्वय विधि, प्रश्नोत्तर विधि। तो जो पद्य शिक्षण में व्याकरण संबंधी प्रश्नों के द्वारा शिक्षण करा, कराया जाता है, ऐसी विधि को किस नाम से जाना जाएगा साथियों? 28 में राइट आंसर बताइए। तो मित्रों ऐसी विधि को कहा जाता है दंडान्वय विधि। कौन सी विधि कहा जाता है? दंडान्वय। तो क्योंकि यूं है कि पद्य शिक्षण में भी व्याकरण संबंधी प्रश्नों द्वारा शिक्षण कराया जा रहा है, तो यूनिक प्रश्न कराया जा रहा है, तो प्रश्नोत्तर विधि हो गई। नहीं, दंडान्वय विधि ही इसका उचित विकल्प सही है 28 में दूसरा आंसर। चलिए नेक्स्ट आते हैं प्रश्न नंबर 29 में। पद्य शिक्षण हेतु काव्य सौंदर्यानुभूति के लिए आवश्यक है काव्य का प्रस्तुतिकरण सस्वर, मर्म स्पर्शी और भावोद्दीपक होना चाहिए।
स्तरानुकूल काव्यांशों का चयन करना चाहिए, काव्य के भाव एवं विचार सौंदर्य पर बल देना चाहिए और उक्त सभी। तो साथियों काव्य सौंदर्य अनुभूति के लिए ये सभी चीजें आवश्यक है। चौथा विकल्प सही रहेगा ट्वेंटी नाइन में। अब देखेंगे प्रश्न नंबर तीस को। विशेष उदाहरणों के आधार पर नियम निकालने की विधि को किस नाम से जाना जाता है? आगमन विधि, निगमन विधि, नियम विधि और बोध विधि। तो उदाहरणों के आधार पर नियम निकाल रहे हो, ऐसा होता है आगमन विधि में, जो कि विशिष्ट से सामान्य की ओर, ज्ञात से अज्ञात की ओर बढ़ती है साथियों, उदाहरण से नियम की ओर बढ़ती है साथियों। तो प्रथम विकल्प तीसवें क्वेश्चन में सही है। अब अंतिम और इकतीसवां क्वेश्चन, मतलब इसमें इकतीस क्वेश्चन शामिल किए थे साथियों। इकतीसवां क्वेश्चन है आगमन पद्धति का प्रथम सोपान है। एक क्वेश्चन जो बोनस का हो गया था तो इसकी वजह से इकतीस क्वेश्चन शामिल कर लिए। व्याकरण, सूत्र, उदाहरण और नियम आगमन पद्धति का प्रथम सोपान किसे माना जाता है? राइट आंसर बताइए। मैं आपको बता दूं कि कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हो साथियों, मैं कमेंट पढ़ता हूं सभी, ये भी याद रखना आप, सभी कमेंट में पढ़ता हूं और जो वाजिब कमेंट मुझे लगता है उसके उत्तर भी मैं देता हूं साथियों। तो यहाँ पर अगर आपको किसी प्रश्न पर डाउट हो तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हो। अगर संशोधन करना हो तो मैं तुरंत कर देता हूं, नहीं तो कोई संशोधन होने की गुंजाइश नहीं होती है। तो आगमन पद्धति का प्रथम सोपान है उदाहरण। सबसे पहले उदाहरण प्रस्तुत किए जाते हैं साथियों। विकल्प नंबर तीन सही आपका प्रश्न नंबर थर्टी वन में। तो आज का ये हिंदी का टेस्ट भी पूरा हो चुका है, ट्वेंटी वन वा टेस्ट था ये। बहुत बहुत धन्यवाद सभी को, मिलते हैं साथियों अगले वीडियो में।